नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective Center पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, हमारा सिंगरौली भास्कर का ऑफिशियल पेपर है जो कि 25 अप्रैल 2022 सोमवार आज ही के डेट का हमारा पेपर है। तो यहाँ पर कुछ ncl से रिलेटेड या फिर कोल इंडिया से रिलेटेड यहाँ पर कुछ न्यूज़ निकल कर आया हुआ है। आइए हम लोग इस बारे में देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, श्रम संगठन प्रतिनिधि कोयला मंत्री से मिलकर करेंगे वार्ता, बना रही आंदोलन की रूपरेखा। देखिए क्या रूपरेखा है ये। cmpdi के MECL में मर्जर का विरोध शुरू हो चुका है। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है कि कोलकाता में कोयला इंडिया प्रबंधन और श्रम संगठन प्रतिनिधियों के कोयला कामगारों की JBCCI 11 की बैठक में वेतन समझौते का मामला बेनतीजा रहा। साथ ही कोल माइनिंग प्लानिंग एवं डिजाइनिंग इंस्टीट्यूट लिमिटेड यानी कि cmpdi को कोल इंडिया से अलग कर mineral exploration corporation limited MECL के साथ मर्जर का प्रस्ताव भी सरकार की ओर से प्रस्तुत कर दिया गया है। इसको हमने पहले भी आपको बताया ही था कि जो मर्जर का प्रस्ताव ये पारित हो चुका है और इस मामले को लेकर श्रम संगठनों में भारी आक्रोश है। श्रम संगठन प्रतिनिधियों ने कहा कि बिना श्रम संगठन प्रतिनिधियों से वार्ता किए ही सरकार इस प्रकार का फैसला लेकर कोयला कर्मियों पर कुठाराघात किया है। ncl में इंटक RCSS के महामंत्री वीरेंद्र सिंह बिष्ट ने, यानी कि ncl में जो इंटक के RCSS के मंत्री हैं, महामंत्री वीरेंद्र सिंह बिष्ट ने, उन्होंने कहा है कि JBCCI 11 की अब तक 4 बैठकें हो चुकी हैं और प्रत्येक 5 वर्ष में होने वाले वेतन समझौते पर कोल इंडिया प्रबंधन कोई निर्णय नहीं ले सकी है। सरकार के इशारे पर CMPDIL और MECL में बिना श्रमिक संगठनों से चर्चा किए मर्ज कर दिया जाएगा और कोल इंडिया में सभी कंपनियों में लागू सैप, बायोमेट्रिक हाजिरी आदि का भी एक तरफा निर्णय लिया गया है, जिससे वेतन विसंगतियां बनी हुई हैं। इन सभी मुद्दों को लेकर कोयला मजदूरों में भी भारी आक्रोश है और बैठक के बाद से ही श्रमिक संगठनों प्रतिनिधियों ने cmpdi को MECL में मर्ज करने का निर्णय वापस लिया जाए और इसके लिए श्रम संगठनों का प्रतिनिधि मंडल कोयला मंत्री से मिलेगा और कोल इंडिया में 9.4.0 को पुनः लागू करना, फीमेल VRS लागू करना आज कई ज्वलंत मुद्दे हैं। बीते 7 से 8 वर्षों से कोयला मजदूरों ने कई सुविधाएं खोई हैं, लेकिन उनके एवज में पाया कुछ नहीं है। प्रबंधन के ऐसे एक्शन से ऐसा प्रतीत होता है कि इस बार भी कोयला मजदूरों का वेतन समझौता करने के मूड में नहीं है। पहली बैठक में वेतन समझौते को 10 वर्ष की अवधि में कराने और फिर महज 3% MGB का प्रस्ताव से इन सभी आशंकाओं को बल मिल रहा है।
और यहाँ पर देख सकते हैं कि आंदोलन पर किया जाएगा विचार। श्री बिष्ट ने कहा कि श्रमिक संगठनों को इन सभी मुद्दों पर गंभीरता से विचार करना होगा। आपसी मतभेद भुलाकर एकजुटता के साथ सभी मामलों पर आर पार की लड़ाई लड़नी होगी, अन्यथा आने वाले समय में कोयला मजदूरों का जीवन गंभीर मामलों में उलझ कर रह जाएगा। और इन सभी प्रयासों के लिए कोयला मंत्री से मिलकर वार्ता करनी होगी। यदि वार्ता से समाधान नहीं निकलता है तो आंदोलन का रास्ता अख्तियार करना होगा। ठीक, तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं जो कोल इंडिया की तरफ से MECL है और CMPDI है, अब इसको मर्जर कर दिया गया, इसका नोटिस जारी कर दिया गया। अब इसका यहाँ पर विरोध भी शुरू होने हो गए हैं। अब क्या है कि देखिए यहाँ पर बहुत सारी वैकेंसी इसलिए नहीं निकल पा रही हैं क्योंकि यहाँ पर जो BCCIL में क्या है कि काफ़ी भारी मात्रा में सरप्लस कर्मचारी हैं, तो उसको कह रहा है कि कोल इंडिया के जितने भी अदर कंपनियाँ हैं उसमें हम लोग शिफ्ट करेंगे, इसलिए अब वैकेंसी भी अब यहाँ पर कमी है, वो BCCIL से ट्रांसफ़र हो जा रहे हैं कोल इंडिया की तरफ से। यहाँ पर नोटिस जारी करके ये लोग कह रहे हैं कि जिसको अगर ट्रांसफ़र लेना है वो अपने दूसरे में चले जाए जहाँ पर कर्मचारियों की संख्या कमी है। तो इस तरह से यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर देख सकते हैं इसको मर्जर कर दिया गया। मर्जर करने के बाद भी क्या है कि कर्मचारियों की संख्या अब कमी हो जाएगी, जहाँ पहले ज़्यादा कर्मचारी हुआ करते थे मर्ज हो जाएंगे तो और कम कर्मचारी हो जाएंगे। और थोड़ी बहुत अगर सीटें बचते भी हैं तो क्या करेंगे, BCCIL से ले लेंगे या सी कोल इंडिया लिमिटेड वालों से ले लेंगे। तो ये एक दूसरे से मिलजुल कर क्या करना है कि अब वैकेंसी देने का इन लोगों को जैसा मूड दिख ही नहीं रहा है। बस क्या है कि जहाँ पर कर्मचारी ज़्यादा हैं और जहाँ पर कम है एक दूसरे से ट्रांसफ़र करते जा रहे हैं। इसी तरह रहा तो वैकेंसी भी आपको बहुत ही कम देखने को मिलेगी। और जो कुछ वैकेंसी निकल रहा है आप लोग ज़्यादातर देख रहे हैं, ज़्यादातर कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर ही निकाले जा रहे हैं। बहुत कम ही है ऐसा कि जहाँ पर परमानेंट या डायरेक्ट भर्ती निकाली जा रही हैं। बहुत समय भी हो गया है कि NCL में भी अब वैकेंसी नहीं आई है। अप्रेंटिस की यहाँ पर भर्ती लिए हैं ये लोग, काम भी चल रहा है उसका, लेकिन NCL में अब देखिए अब कब तक वैकेंसी आती है। कोई भी अगर अपडेट होता है तो आपको भी बताएंगे, या फिर कोई भी BCCIL या MCL या फिर ECL कहीं पर भी कोई वैकेंसी आती है तो उसका अपडेट हम आपको देते रहेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.